नमस्कार, BYJU'S exam prep IAS Hindi platform पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग 22 दिसंबर 2022 के द बिग न्यूज में चर्चा करेंगे US Canada Great Lakes turning acidic. दोस्तों, यूएस और कनाडा में संयुक्त जो ग्रेट लेक्स, जिसे महान झीलें कहते हैं, जिसमें सुपीरियर है, ह्यूरन है, इरी है और ओंटारियो लेक, इन झीलों में अम्लीयता पाई जा रही है। इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे कि यह अम्लीकरण का क्या कारण है, इसके क्या परिणाम हो सकते हैं। तो यहां पर देख सकते हैं कि US Canada Great Lakes turning acidic study seeks to establish detail, यानी sensors to measure carbon dioxide pressure, यानी कार्बन डाइऑक्साइड दबाव और जल स्तंभ का पीएच मान, इनकी जो है जांच की जा रही है। तो US Canada Great Lakes turning acidic, तो यहां पर आप देख सकते हैं ये ग्रेट लेक्स है, इसके बारे में आगे हम चर्चा करेंगे। तो 19 दिसंबर को रिपोर्ट आई है एसोसिएटेड प्रेस की कि वैज्ञानिक उत्तरी अमेरिका की इस पांच महान झीलों में से एक ह्यूरोन झील, तो ह्यूरोन झील कहाँ है? यहां पर आप देख सकते हैं यह ह्यूरोन लेक है। तो ह्यूरन झील के जल रसायन विज्ञान में रुझानों का पता लगाने के लिए एक सेंसर नेटवर्क का निर्माण किया है, यानी scientist are building a sensor network to detect the trends in the water chemistry of Lake Huron, one of the five Great Lakes of North America. The Associated Press reported on December 19. दोस्तों, it is the first step toward developing a system that would be capable of measuring the carbon dioxide and pH level of Great Lakes over several years. यानी रिपोर्ट में कहा गया है कि एक ऐसी प्रणाली विकसित करने की दिशा में यह पहला कदम है जो कई वर्षों में ग्रेट लेक्स कार्बन डाइऑक्साइड और पीएच स्तर को मापने में सक्षम होगा। तो यह ज्ञात है कि वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड में वृद्धि ने विश्व के महासागरों को और अधिक अम्लीय बना दिया है। तो दोस्तों, हाल ही में देखा गया है कि 2100 तक ग्रेट लेक्स यानी सुपीरियर, मिशिगन, ह्यूरन, ईरी और ओंटारियो लेक में महासागरों के समान ही दर में अम्लता तक ये पहुंच सकते हैं, अगर इस पर कोई उपाय नहीं किया गया। तो दोस्तों, यहां पर थोड़ा सा जान लीजिए कि ये ग्रेट लेक्स क्या है, इनकी क्या इंपॉर्टेंस है। तो दोस्तों, यहां पर आप देख सकते हैं सुपीरियर, मिशिगन, ह्यूरन, ईरी और ओंटारियो। तो इनको मैप बेस्ड भी आप लोग याद रखिएगा। अक्सर आप लोगों की परीक्षाओं में आ जाता है कि इसको ईस्ट टू वेस्ट लगाएं या वेस्ट टू ईस्ट। तो यहां पर आप देख सकते हैं सबसे पहले क्या है, सुपीरियर झील। यह दोनों कनाडा और अमेरिका दोनों की सीमा में स्थित है। मिशिगन यह पूर्णतः यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में स्थित है। ह्यूरन लेक जो है वह अमेरिका और कनाडा दोनों की सीमा साझा करती है। इसी तरह से ईरी भी अमेरिका और कनाडा दोनों की सीमा को जो है साझा करती है। इसी तरह से ओंटारियो लेक भी है। तो दोस्तों, इसमें सुपीरियर जो कि विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है, और यहां पर आप देख सकते हैं डुलुथ शहर इसी सुपीरियर लेक पर ही बसा हुआ है।
तो दोस्तों यह औद्योगिक क्षेत्र है, तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो मानवीय हस्तक्षेपों की वजह से इन सब क्षेत्रों में अम्लीयता बढ़ रही है। दोस्तों यहीं पर ईरी और ओंटारियो के बीच में नियाग्रा जलप्रपात सुना होगा, यहाँ पर जल विद्युत का भी उत्पादन किया जाता है। और दोस्तों यहाँ से उत्पादित जल विद्युत का उपयोग दोनों देश कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका संयुक्त रूप से करते हैं। और दोस्तों यह देख सकते हैं कि मिशिगन के अलावा अन्य जो ये चारों झीलें हैं जल का बंटवारा बराबर बराबर मात्रा में करते हैं। तो दोस्तों यह देख सकते हैं जैसे डुलुथ हो गया, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये शिकागो शहर है मिशिगन सिटी पर, इसी तरह से ईरी पर जो है डेट्रॉयट सिटी है, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के लिए जाना जाता है। तो इन सब कह सकते हैं कि महत्वपूर्ण औद्योगिक क्षेत्र यहाँ पर विकसित है, जिनका प्रभाव इन झीलों पर पड़ रहा है, यहाँ की पारिस्थितिकी तंत्र पर पड़ रहा है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि महासागरीय अम्लीकरण के बराबर अगर बात की गई है तो महासागरीय चूंकि इसका जल सीधे महासागर में ही जाता है, यह देख सकते हैं आगे यह इसका जल इसके माध्यम से आगे आप देखेंगे तो अटलांटिक महासागर आएगा अगर मानचित्र में देखते हैं। तो यह कह सकते हैं कि महासागरीय अम्लीकरण है क्या। तो जब कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2, देख रहे हैं ना, CO2 plus H2O यानी कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर क्या बन जाएगा, कार्बोनिक एसिड बन जाता है। यानी जब कार्बन डाइऑक्साइड सागरीय जल में घुल जाता है तो रासायनिक प्रतिक्रिया के कारण कार्बनिक अम्ल यानी H2CO3 में बदल जाता है, जिसकी वजह से जल में हाइड्रोजन आयन की मात्रा में वृद्धि हो जाती है, जिससे महासागर में अम्लीयता बढ़ने लगती है और समुद्र के पानी का जो है पीएच मान यह जो है कम होता जाता है और इसी प्रक्रिया को हम महासागरीय अम्लीकरण कहते हैं। तो यानी दोस्तों यहाँ पर हम कह सकते हैं कि महासागरों या ताजे जल निकायों का अम्लीकरण तब होता है जब वातावरण में अतिरिक्त CO2 तेजी से उसमें समाहित हो जाता है। यानी Acidification ऑफ वाटर और fresh water body takes place when excess carbon dioxide in the atmosphere gets rapidly absorbed into them. तो यहां पर देख सकते हैं कि पिछले एक दशक में कार्बन डाइऑक्साइड के अवशोषण से पीएच मान कम हो जाता है, जिससे जल निकाय अधिक अम्लीय हो जा रहे हैं। तो अमेरिकी सरकार ने National Oceanic and Atmospheric Administration, जिसे NOAA कहते हैं, के मुताबिक महासागरों में आने वाले दिनों में 30% अधिक अम्लीयता बढ़ जाएगी। तो इस तरह से दोस्तों इन क्षेत्रों में अम्लीकरण के परिणाम क्या होंगे, तो यही माना जाता है कि महान झीलें 20,000 साल पहले पैदा हुई थी, जो NOAA यानी National Oceanic and Atmospheric Administration के अनुसार जब पृथ्वी गर्म होने लगी थी तो ग्लेशियरों के पिघलने से पानी ने इनकी सतह पर घाटियों को भर दिया था और इस तरह से यह झील का रूप धारण कर ली थी। तो दोस्तों यही कहा जा रहा है कि आज ये ग्रेट लेक्स में दुनिया के कुल ताजे पानी का पांचवां हिस्सा है और यह सिंचाई और परिवहन का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। तो ग्रेट लेक्स पौधों और जानवरों की 3500 से अधिक प्रजातियों के आवास के रूप में कार्य करता है। हालांकि समुद्री पारिस्थितिक क्षेत्र खतरे में है क्योंकि पांच झीलों में 0.29 से 0.49 तो पीएच मान में गिरावट देखी जा रही है। तो ऐसे में यहां का पारिस्थितिकी तंत्र अवक्रमित हो जाएगा। दोस्तों, आंकड़ों के अभाव में महान झीलों की अम्लता में वृद्धि के सटीक परिणामों को निर्धारित करना कठिन है, लेकिन यही माना जा रहा है कि आने वाले दिनों में इन क्षेत्रों में अम्लीयता बढ़ेगी, जिसका परिणाम यह होगा कि इन ग्रेट लेक्स क्षेत्र के जो जीव हैं, वनस्पतियां हैं, पारिस्थितिकी तंत्र है, इन सब पर व्यापक प्रभाव पड़ेगा। दोस्तों, पीएच स्तरों में उतार चढ़ाव का यह क्षेत्र सामना कर सकता है। तो दोस्तों, इस क्षेत्र में पाए जाने वाले सभी प्रकार के जीव जंतु वनस्पतियां, यानी यहाँ का पूरा पारिस्थितिकी तंत्र अवक्रमित हो जाएगा। और वैज्ञानिकों का यही कहना है कि अम्लीकरण से मूल जैव विविधता में कमी हो सकती है और जीवों के लिए शारीरिक चुनौतियां भी पैदा हो सकती हैं और पारिस्थितिकी तंत्र की संरचना में स्थायी रूप से परिवर्तन हो सकता है। तो दोस्तों, इसका मानव समाज पर भी प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर बड़े-बड़े औद्योगिक शहर स्थापित हैं। तो इस तरह से इस पारिस्थितिकी तंत्र में परिवर्तन का यहाँ के मानव समाज पर भी काफी प्रभाव पड़ेगा, जो इन पारिस्थितिकी तंत्र द्वारा प्रदान किए जाने वाले सामानों और सेवाओं पर निर्भर हैं। तो समाज के प्रभाव में पर्याप्त राजस्व में कमी आएगी, रोजगार और आजीविका का नुकसान होगा और अन्य अप्रत्यक्ष आर्थिक लागत भी इसमें शामिल होंगी, जैसे भोजन, तटीय संरक्षण, पर्यटन, कार्बन भंडार और जलवायु विनियमन, इन सब पर प्रभाव पड़ेगा। तो दोस्तों, इससे बचने के लिए क्या किया जा सकता है, ग्रेट लेक्स के लिए आगे क्या है? तो scientist have said that about a collective global effort to reduce concentrated atmospheric carbon dioxide, not much can be done to stop the acidification of the Great Lakes. यानी वैज्ञानिकों का यही कहना है कि केंद्रित जलवायु मंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड को कम करने के सामूहिक वैश्विक प्रयास के बिना महान झीलों के अम्लीकरण को रोकने के लिए बहुत कुछ नहीं किया जा सकता है। अगर वह कोशिश भी करते हैं तब भी अम्लीकरण की प्रक्रिया नहीं रुकेगी। Even if all countries were to take action to arrest the increase in carbon emission, the lakes would continue to acidify due to the carbon dioxide that is already present in atmosphere, along with carbon laden water runoff from land. यानी अगर सभी देश कार्बन उत्सर्जन में वृद्धि रोकने के लिए कार्रवाई भी करते हैं तो भी झीलें कार्बन डाइऑक्साइड के कारण अम्लीकृत होती रहेंगी। हालांकि दोस्तों, इसके लिए और भी उपाय करने की आवश्यकता है, यानी कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन में कटौती करनी होगी। आज हम परिवहन, उद्योग और घर से सभी प्रकार के जीवाश्म ईंधन का उपयोग करते हैं, तो जीवाश्म ईंधनों पर पूर्णतः प्रतिबंध लगाने की आवश्यकता है।
ग्रीन एनर्जी को बढ़ावा दें। हालांकि हाल के दिनों में नवीकरणीय की खपत बढ़ रही है और इससे बड़े संसाधनों द्वारा निवेश भी किया जा रहा है, लेकिन हमें और अधिक जरूरत है, क्योंकि वातावरण में CO2 को कम करने का यही एकमात्र तरीका हो सकता है। इसी से ही इन सब चीजों को बचाया जा सकता है, नहीं आने वाले दिनों में ग्रेट लेक्स के सामने ढेर सारी समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। यहाँ का पारिस्थितिकी तंत्र भी अवक्रमित हो सकता है, यह रिपोर्ट यही बता रही है। तो इस तरह से दोस्तों आज के लिए आप लोगों के लिए प्रश्न है कि जो ग्रेट लेक्स हैं, महान झीलें, जैसे सुपीरियर, ह्यूरन, मिशिगन, इरी और ओंटारियो, तो यह अमेरिका और कनाडा के कितने प्रांतों को स्पर्श करती हैं, इसे आप जरूर बताएंगे। तो इस तरह से आज का अंक यहीं समाप्त करते हैं। आशा करता हूं कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा और यदि अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।